निवश्कार दोस्तों विंद भारत में आप सभी का स्वागत है मैं आपके साथ साक्षी गुपता आईए बढ़ते हैं खबरों की और शैडोल जिले में सक्रियर रेत माफियाओं ने पटवारी के बाद अब एक पुलिस कर्मी को ट्रैक्टर से कुचल कर मौत के घाट उतार दिया यह संसनी खेज वारदाद ब्योहारी थाना क्षेत्र के बडौली हेलिपैड के पास बीते रातरी करीब साड़े ग्यारह बजे जानकारी के अनुसार बीती रात एसाई बागरी दो अन्य पुलिस कर्मी के साथ एक फरार वारंटी को पकड़ने जा रहे थे रास्ते में ब्योहारी थाना क्षेत्र के बडौली हेलिपैड के पास अवैद रेत से भरा एक ट्रैक्टर आता हुआ दिखाई दिया जिसके बा ट्रैक्टर अनियंतरित होकर ट्रैक्टर पलट गया और चालत मौके से फरार हो गया मृतक पुलिस कर्मी के साथी सहकर्मी एसाई गया प्रसाद कनौजिया और आरक्षक संजय ने मामले की जानकारी थाने और वरिष्ट अधिकारियों को दी जब तक थाना स्टाफ मौके प पहुंचे गए वारदात में शामिल फरार ट्रैक्टर चालक को पुलीस ने कुछ घंटे के अंदर ही गिरफतार कर लिया है मृतक एसाई के परिवार में पत्नी के अलावा तीन बेटियां है सबसे बड़ी बेटी करीब 14 साल ही है एसाई मूल रूप से मप्र के सतना जिले क रहने वाले थे बात दे कि कुछ महीने पहले उक्षेत्र में ही रेत का अवैद उत्खनन और परिवान को रोकने पटवारी का एक दल पहुचा था इस दौरान रेत माफियाओं ने पटवारी को मौत के घाट उतार दिया था दो दिन पहले रेत माफियाओं ने इसी क्षेत में खनिश विभाग की टीम पर हमले पर हमला किया और फिर रेच से भारे ट्रैक्टर को लेकर फरार हो गए थे